दोस्तों, देश की कमर्शियल डेवलपमेंट के लिए लॉन्ग टर्म कैपिटल की ज़रूरत होती है। इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए Capital Market मदद करती है। Capital Market को मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म funds की मार्केट बोलते हैं। यह मार्केट सेविंग्स को investment या उत्पादन की तरफ लेके जाती है। यह सेवर्स और इन्वेस्टर्स के बीच में एक बिचौलिए का काम करती है। मतलब Capital Market सेवर्स से पैसा इन्वेस्टर्स की तरफ लेकर आती है so that productive assets create किए जा सकें। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने Paper Tyari YouTube channel पे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Capital Market के बारे में। हम देखेंगे Capital Market kya hoti hai, फंक्शंस क्या हैं Capital Market के, Capital Market की टाइप्स देखेंगे, Capital Market instruments के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत ही वैल्यू मिलने वाली है। तो चलिए अब सबसे पहले समझ लेते हैं कि Capital Market होती क्या है। कोई भी ऐसी फैसिलिटी जिससे लॉन्ग टर्म के लिए फंड रेज और इन्वेस्ट किए जा सके, उसे हम बोलते हैं Capital Market। लॉन्ग टर्म का मतलब है एक साल से ज़्यादा का टाइम। मतलब जब भी investment हमें एक साल से ज़्यादा के टाइम के लिए चाहिए होगी तो हम Capital Market में जाएंगे। अब ये investment डेप्ट फॉर्म में भी हो सकती है और इक्विटी फॉर्म में भी हो सकती है। Capital Market एक ऐसा चैनल है जिससे लोगों की सेविंग्स को इंडस्ट्रीज और कमर्शियल एंटरप्राइजेस के लिए अवेलेबल करवाया जाता है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड बटन को ज़रूर क्लिक कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कर दें सो that आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए एक छोटी सी स्टोरी से समझेंगे Capital Market को। मान लीजिए रिलायंस जियो को अपने बिजनेस एक्सपेंशन के लिए 1000 करोड़ रुपए की ज़रूरत है, तो मुकेश भाई अपना रुख करेंगे Capital Market की तरफ। Capital Market में आपके मेरे जैसे बहुत सारे छोटे-छोटे इन्वेस्टर अपना पैसा, अपना पैसा Capital Market में डालते हैं और ये पैसा रिलायंस जियो को मिल जाता है। इस पैसे से जियो वाले बहुत सारे टावर लगाएंगे और न्यू यूजर्स को सर्व करेंगे। इसके बदले में सब इन्वेस्टर्स को जियो के शेयर लोड कर दिए जाएंगे। जैसे जैसे जियो का बिजनेस एक्सपेंड होगा, उसका प्रॉफिट होगा, जियो के शेयर का प्राइस बढ़ेगा और इन्वेस्टर को कैपिटल एप्रिसिएशन होगा। साथ में जब भी जियो को प्रॉफिट होगा, जियो उसका कुछ हिस्सा अपने इन्वेस्टर को देगा। ये जो प्रॉफिट शेयरिंग इन्वेस्टर के साथ होती है, इसे हम बोलते हैं डिविडेंड। तो इन्वेस्टर की कैपिटल एप्रिसिएशन भी हुई, जिसको हम बोलते हैं कैपिटल गेन, और डिविडेंड भी मिला उसे। सो ऐसे काम करती है दोस्तों Capital Market। चलिए आगे बढ़ते हैं Capital Market functions की तरफ। मेन फंक्शंस जो है Capital Market के, उनमें से सबसे पहले आता है Mobilisation of financial resources। Capital Market समाज के अलग-अलग हिस्सों से पैसा यानी कि कैपिटल इकट्ठा करने में मदद करती है और ये कैपिटल इंडस्ट्री, ट्रेड और बिजनेसेस के कैपिटल रिक्वायरमेंट को पूरा करती है। मतलब Capital Market सेवर और इन्वेस्टर के बीच का एक लिंक है। Next, capital market industrial development को प्रमोट करती है। Capital Market से इंडस्ट्रियल सेक्टर को पर्याप्त, सस्ती और डाइवर्सिफाइड कैपिटल मिलती है, जिससे कि औद्योगिक प्रगति होती है। ये कैपिटल डाइवर्सिफाइड पर्पसेस के लिए यूज की जाती है, जैसे कि business expansion, modernisation, technology upgradation और न्यू यूनिट स्थापित करने के लिए।
Capital market सेविंग करने की आदत को प्रमोट करती है, क्योंकि Capital Market में बाकी इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट से ज़्यादा रिटर्न का स्कोप होता है, सो लोग ज़्यादा सेविंग करते हैं। Capital market इकोनॉमिक ग्रोथ को भी बढ़ावा देती है। जिन सेक्टर्स में कंट्री विकास करना चाहती है उन्हीं सेक्टर्स में ग्रोथ का स्कोप होता है, सो ऑटोमेटिकली इन्वेस्टर उन्हीं सेक्टर की कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। सो Capital Market resources को देश की विकास की ज़रूरत के हिसाब से एलोकेट करती है ताकि प्राइवेट और पब्लिक ट्रेड और इंडस्ट्री एक्सपेंड करे। ये कह सकते हैं कि Capital Market संतुलित इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ावा देती है। नेक्स्ट है effective allocation of financial resources. दोस्तों, इन्वेस्टर हमेशा प्रॉफिटेबल कंपनीज और वेंचर्स में ही इन्वेस्टमेंट करते हैं। सो Capital Market सेविंग के फ्लो को प्रॉफिटेबल वेंचर्स की तरफ लेके जाती है ताकि फाइनेंशियल रिसोर्सेज का ऑप्टिमल यूज हो। तो ये थे दोस्तों फंक्शंस ऑफ Capital Market. आगे बढ़ते हैं Types of Capital Market की तरफ। दोस्तों, Capital Market दो तरह की होती है। फर्स्ट होती है Primary Market और सेकंड होती है Secondary Market. पहले Primary Market देख लेते हैं। जब भी कोई कंपनी फर्स्ट टाइम अपने शेयर्स या बॉन्ड्स को पब्लिक को बेचती है तो वो Primary Market में जाकर बेच सकती है। इस मार्केट को हम न्यू इश्यूज मार्केट भी बोलते हैं। जब भी कोई कंपनी अपने शेयर्स फर्स्ट टाइम बेचती है तो उसे बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी कि आईपीओ। और अगर कंपनी ने ऑलरेडी आईपीओ लॉन्च कर दिया है और उसे और फंड्स की ज़रूरत है तो वो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी कि एफपीओ लॉन्च करती है। आईपीओ और एफपीओ से जो भी फंड इकट्ठा होता है उसे कंपनी अपने बिजनेस के बिल्डिंग, प्लांट और मशीनरी में इन्वेस्ट करती है। इस फंड से कंपनी या नया बिजनेस स्टार्ट कर सकती है या फिर अपने एग्जिस्टिंग बिजनेस को एक्सपेंड करती है। सो इस तरह देश में होता है कैपिटल फॉर्मेशन। अब एफपीओ और आईपीओ को डिटेल में समझ लेते हैं। तो चलिए एक छोटी सी स्टोरी से आईपीओ समझते हैं। जैसे हमने पहले एग्जाम्पल में देखा था, मान लीजिए रिलायंस जियो एक अनलिस्टेड कंपनी है, मतलब इसका आईपीओ अब तक नहीं आया है। अब मान लो जियो को अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए 1000 करोड़ रुपए की जरूरत पड़ती है, तो जियो अपना आईपीओ लॉन्च करेगा जिससे पब्लिक जियो में इन्वेस्ट कर पाएगी। अब आपके मेरे जैसे छोटे और बड़े इन्वेस्टर जियो के शेयर परचेस कर लेंगे। तो इस तरह से जियो ने फर्स्ट टाइम पब्लिक को अपने शेयर अलॉट किए तो वो हो गया आईपीओ। अब मान लीजिए 2-3 साल बाद जियो को और 500 करोड़ की ज़रूरत पड़ती है बिजनेस को और फर्दर एक्सपेंड करने के लिए, तो जियो और शेयर्स मार्केट में बेचेगा ताकि पब्लिक से पैसा इकट्ठा करके बिजनेस को और एक्सपेंड किया जा सके। तो अब की बार जियो ने जब अपने मार्केट में शेयर बेचे तो इसे हम बोलेंगे फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी कि एफपीओ। सो फर्स्ट टाइम जब भी कंपनी के शेयर मार्केट में लॉन्च होता है तो उसे आईपीओ बोलते हैं, और नेक्स्ट टाइम, सेकंड, थर्ड और फोर्थ टाइम जितनी बार भी कंपनी फ्रेश शेयर मार्केट में इशू करेगी तो उसे एफपीओ बोलेंगे। सो एफपीओ आईपीओ के बाद लॉन्च होता है।
ये दोनों ही टूल Primary Market से कैपिटल रेस करने के हैं। सो Primary Market में इन्वेस्टर डायरेक्टली कंपनी से शेयर परचेज करता है और सारा का सारा फंड कंपनी के पास जाता है। तो ये था दोस्तों आईपीओ और एफपीओ के बीच में फर्क। तो अगर आपको आईपीओ और एफपीओ में डिफरेंस समझ आ गया है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दें। अब देखते हैं Secondary Market क्या होती है। देखो, Primary Market से तो इन्वेस्टर ने कंपनी से शेयर खरीद लिए, पर मान लीजिए अब इन्वेस्टर को ये शेयर बेचने हैं तो कंपनी तो उसी वक्त वापस खरीदेगी नहीं, फिर कौन खरीदेगा इन शेयर्स को और क्या फायदा ऐसे शेयर का जिसमें कोई लिक्विडिटी नहीं है। तो शेयर्स को लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है secondary capital market. Secondary market एक ऐसी मार्केट होती है जहां पे जो सिक्योरिटीज या स्टॉक्स या बॉन्ड्स आपने Primary Market से परचेज किए थे उन सिक्योरिटीज को आप दूसरे इन्वेस्टर को बेच खरीद सकते हैं। इस मार्केट को जनरली हम स्टॉक मार्केट के नाम से भी जानते हैं। इस मार्केट में आप कंपनी को नहीं बल्कि दूसरे इन्वेस्टर्स को अपने शेयर्स या बॉन्ड बेचते और खरीदते हैं और सिक्योरिटीज की ये खरीद फरोख्त होती है stock exchange के माध्यम से। सो, हमने सीखा Secondary Market में कंपनीज को कोई एडिशनल कैपिटल नहीं मिलती, यहाँ तो बस इन्वेस्टर आपस में सेल परचेस करते हैं, सो कोई फ्रेश कैपिटल फॉर्मेशन नहीं होती। ये तो बस सिक्योरिटीज को लिक्विडिटी प्रोवाइड करने का एक मार्केट है। अब देख लेते हैं stock exchange क्या चीज़ है। जब इन्वेस्टर Primary Market से शेयर परचेस कर लेता है तो वो कंपनी stock exchange पे लिस्ट हो जाती है। यहाँ पे हम शेयर को स्टॉक बोलते हैं। Stock exchange में स्टॉक्स की बाइंग और सेलिंग होती है। यहाँ पे स्टॉक का प्राइस डिमांड और सप्लाई के हिसाब से कम ज्यादा होता रहता है। सो stock exchange का काम है जो सिक्योरिटीज आपने Primary Market से परचेज किए हैं उसको रेडी और कॉन्टिन्यूस मार्केट प्रोवाइड करना। So stock exchange secondary market का पार्ट है। फॉर्मली बोलें तो stock exchange एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है या फिर बोल सकते हैं कि मार्केट प्लेस होती है जिसका बिजनेस है सिक्योरिटीज की बाइंग और सेलिंग करना। Stock exchange हमेशा किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे होता है, जैसे कि इंडिया में दो famous stock exchange Bombay stock exchange BSE और national stock exchange NSE Mumbai में है। और आपको पता है इंडिया में टोटल 24 stock exchange है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको कौन से कौन से stock exchange का नाम पता है। अब फंक्शन समझ लेते हैं एक stock exchange के। सबसे पहले और मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है लिक्विडिटी और marketability of securities. Stock exchange एक रेडी मार्केट प्रोवाइड करता है सिक्योरिटीज की सेल और परचेज का। ये इन्वेस्टर को भरोसा दिलाता है कि किसी भी वक्त वो अपनी सिक्योरिटी को बेच के कैश में कन्वर्ट कर सकता है। दूसरा फंक्शन है सेफ्टी ऑफ ट्रांजैक्शन। क्योंकि stock exchange के मेंबर्स एक लीगल फ्रेमवर्क से रेगुलेट होते हैं तो इन्वेस्टर्स को भरोसा होता है कि उनको सेफ और फेयर डील मिलती है मार्केट में। थर्ड फंक्शन है फेयर प्राइस डिटर्मिनेशन।
stock exchange पे स्टॉक की प्राइस डिमांड और सप्लाई पर डिपेंड करती है। मतलब जिस दिन स्टॉक की डिमांड ज़्यादा होती है उसका प्राइस ज़्यादा होता है, और जिस दिन स्टॉक की डिमांड कम होती है उस दिन उसका प्राइस कम होता है और वो सस्ते में बिकता है। सो प्रॉफिटेबल और ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनीज के शेयर आपको महंगे में मिलते हैं क्योंकि उनकी डिमांड पब्लिक में ज़्यादा होती है। नेक्स्ट, ये इकोनॉमी के बैरोमीटर का भी काम करता है। मतलब किसी भी कंट्री के stock exchange से आप उसकी इकोनॉमिक कंडीशन का पता लगा सकते हैं। इकोनॉमी में कोई भी चेंज शेयर प्राइसेस में रिफ्लेक्ट होता है। जब शेयर प्राइस राइज होते हैं तो इकोनॉमी बूम पे होती है, और जब शेयर प्राइस फॉल होते हैं तो इकोनॉमी रिसेशन की तरफ जा रही होती है। ये हमेशा नहीं होता, बट ये जनरली एक इंडिकेटर होता है। तो यहाँ पे खत्म होता है stock exchange का टॉपिक। अब आगे बढ़ते हैं, capital market instruments देख लेते हैं। आमतौर पे दो तरह के instruments capital market में ट्रेड होते हैं। फर्स्ट है शेयर्स, जिनको हम stocks भी बोलते हैं, और सेकंड है Debentures, जिनको बॉन्ड्स भी कहा जाता है। तो चलिए देख लेते हैं शेयर या फिर स्टॉक क्या होते हैं। शेयर, जिसको स्टॉक भी कहा जाता है, ये एक आंशिक ओनरशिप होती है कंपनी की। मान लीजिए अगर आप रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर खरीद लेते हैं तो आप उसके कुछ हिस्से के मालिक बन जाते हैं। कोई भी कंपनी चलाने के लिए कैपिटल की जरूरत होती है, जिसको हम शेयर कैपिटल भी बोलती है। कंपनी की कैपिटल को छोटे-छोटे फिक्स अमाउंट के यूनिट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, जिनको हम शेयर बोलते हैं या फिर स्टॉक भी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज की टोटल कैपिटल है 1000 करोड़ रुपए, हर एक शेयर की वैल्यू है 10 रुपए, so total number of share हो गए 100 करोड़। तो अगर आप 1 करोड़ शेयर खरीद लेते हो रिलायंस कैपिटल के, तो आप कंपनी के 1% के मालिक बन जाते हो। जनरली कंपनी दो तरह से शेयर्स को इशू करती है। फर्स्ट है इक्विटी शेयर्स, सेकंड है प्रेफरेंस शेयर्स। पहले देख लेते हैं प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं। इन शेयर होल्डर्स को कंपनी के डिविडेंड्स में प्रेफरेंशियल राइट होता है। मतलब जब भी कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करेगी तो पहले कुछ fix percentage dividend in share holders को मिलेगा, और जब भी कंपनी बंद होगी यानी कि लिक्विडेट होगी तो जो भी बेच वेच के मिलेगा उसमें से सबसे पहले इनको अपनी कैपिटल वापस मिलेगी। Preference share holders fix rate से डिविडेंड मिलता है, बट प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के पास कोई वोटिंग राइट नहीं होता जनरल मीटिंग्स में। अब आते हैं इक्विटी शेयर होल्डर पर। इनको हम ऑर्डिनरी शेयर होल्डर भी बोलते हैं। जब कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो इनको लास्ट प्रायोरिटी दी जाती है पेमेंट्स की, मतलब इनके पास कोई प्रेफरेंशियल राइट नहीं है डिविडेंड पेमेंट रिसीव करने का। और कंपनी के बंद होने पर सब लोगों को पैसे देने के बाद अगर कुछ बचता है तो इनको कैपिटल वापस की जाती है। बट इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास वोटिंग राइट होते हैं, वो कंपनी की सब जनरल मीटिंग्स में पार्टिसिपेट और वोटिंग कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों शेयर्स। अब बात कर लेते हैं Debentures के बारे में, जिनको हम बॉन्ड्स भी बोलते हैं। दोस्तों डिबेंचर एक डेट इंस्ट्रूमेंट होता है। कंपनीज डिबेंचर इशू करती हैं मार्केट से पैसा उधार लेने के लिए, सो that business को एक्सपेंड किया जा सके।
ये एक सर्टिफिकेट होता है जिस पे लिखा होता है कि किस दिन पैसे वापस किए जाएंगे और कितने इंटरेस्ट के साथ वापस किए जाएंगे। Debentures पे generally fix rate of interest payable होता है, मोस्टली हाफ ईयरली और ईयरली बेसिस पे। कंपनीज को Debentures पे इंटरेस्ट पे करना ही होता है, चाहे कंपनी लॉस में क्यों ना हो। मतलब Debentures की रीपेमेंट कंपनी का एक टैक्स डिडक्टेबल एक्सपेंस होता है। डिबेंचर होल्डर कंपनी के उधारकर्ता होते हैं, इनके पास कंपनी के ओनरशिप राइट नहीं होते। तो ये थे दोस्तों Debentures के बारे में। अब देख लेते हैं Capital Market को रेगुलेट कौन करता है। इंडिया में Capital Market को मेनली सेबी रेगुलेट करता है, जिसको हम security and exchange board of India भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये Capital Market का टॉपिक कंप्लीट होता है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें सो that आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।